नमस्कार, आज हम सीखेंगे matsyasana. Matsyasana के दो प्रकार है, एक पद्मासन के साथ कर सकते हैं और दूसरा नॉर्मल matsyasana है। Matsyasana अलग है और मत्स्येंद्रासना अलग है, ठीक है। आइए तो फिर शुरू करते हैं। पहले, पहले वाला करते हैं नॉर्मल वाला। नॉर्मली दंडासना में बैठ गए, अपने नॉर्मली दंडासना में बैठ गए, अपने दोनों एल्बोज पर बॉडी का वेट आएगा और धीरे धीरे पीछे जाइए एक्सहेल करते हुए, और कोशिश करेंगे कि अपने नेक को फ्लोर से टच करने की। इस केस में बैक का पोस्चर आर्च होगा, बैक फ्लोर से टच नहीं होगा। नॉर्मली पद्मासन में बैठ गए, आगे की प्रोसीजर सेम है। बैकवर्ड्स बेंड करेंगे और अपने एल्बोज पर बॉडी का प्रेशर लेने की कोशिश करेंगे। नेक को फ्लोर पर टच किया, स्लोली ब्रीदिंग लेंगे। शुरुआत के समय में जब आप नेक को फ्लोर पर टच करने की कोशिश करोगे और वो टच नहीं भी हो रहा हो तो कोशिश करेंगे जितना पीछे हो सके उतना जाने की, लेकिन बैक को फ्लोर पर टच नहीं होने देंगे। आगे देखेंगे इससे होने वाले फायदे और सावधानी। अब बात करते हैं matsyasana से होने वाले फायदों के बारे में। Matsyasana के नियमित प्रैक्टिस करने से हमारे शरीर के neck, shoulder, throat, hips, rib cage में अच्छा खिंचाव महसूस होता है। अस्थमा, thyroid, ब्रोंचिलिटीज, कॉन्स्टिपेशन के केस में इसे जरूर करें। Matsyasana के नियमित प्रैक्टिस करने से निगेटिव थॉट से राहत मिलती है। डिप्रेशन के केस में इसे जरूर करें। अब बात करते हैं सावधानियों के बारे में। High blood pressure, low blood pressure, insomnia के केस में इसे ना करें या ट्रेनर के निगरानी में प्रैक्टिस करें। अगर आपको नी इंजरी है तो पद्मासना में matsyasana की प्रैक्टिस ना करें। नेक इंजरी, स्पाइनल कॉर्ड में इंजरी हो तो इसे ना करें या ट्रेनर के निगरानी में इसे प्रैक्टिस करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। कोई शंका या सुझाव हो तो नीचे मुझे कमेंट करें। चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। धन्यवाद।